ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, 72 Hoorain Film का Review मैंने कल ही हमारे pratik's Film Theory channel पर अपलोड कर दिया था। अगर आपने हमारा Review अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ उसे आप अवश्य देखना। पर एक फिल्म के महत्वपूर्ण सीन के बारे में बात करनी मुझसे रह गई थी, उसी के बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। संक्षेप में अगर दोबारा से मेरा अनुभव फिल्म का अगर बताऊं तो देखिए, फिल्म बहुत ही ज़्यादा घटिया है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा घटियापन के सारे स्तरों को <laughs> ये फिल्म लांग जाती है। हर प्रकार से टॉर्चर करती है, परेशान करती है, हमारी सहन शक्ति की परीक्षा लेती है ये फिल्म हर प्रकार से। हाँ, चाहे आप टेक्निकली तांत्रिक दृष्टि से फिल्म की तरफ देखिए या फिर आप जो प्रेजेंटेशन है, स्टोरी, कैरेक्टर डेवलपमेंट और जो कुछ भी फिल्म जो दिखाने का कहने का प्रयास करती है, हर प्रकार से फिल्म हमारी सहन शक्ति की परीक्षा लेती है। बहुत मतलब केवल निराश नहीं करती तो टॉर्चर करती है, पथेटिक ऐसा मैं इस फिल्म को कहूँगा। और ऊपर से फिल्म जो बार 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 अपने आप को जो बैलेंस करने का प्रयास करती है, जो ज़बरदस्ती का ठूस ठूस कर ये जो सेक्युलरिज्म हमारे गले के नीचे ठूसने का जो प्रयास करती है ये फिल्म, वो देखकर तो मेरे अनुसार शायद जितने वामपंथी है, लिबरल्स है, वोक्स है, <laughs> इवन कांग्रेस वाले भी शर्मा जाएंगे इस फिल्म का वो सो कॉल्ड सेक्युलरिज्म देखकर। अब जिस सीन के बारे में मैंने आपको बताया उस पर हम आए उससे पहले उसकी पार्श्वभूमि समझना आवश्यक है। तो संक्षेप में थोड़ा सा मैं आपको उसकी पार्श्वभूमि बताता हूँ। तो जो दो आतंकवादी है, पाकिस्तानी आतंकी है, एक पाकिस्तानी मौलवी उनको 72 हूरों के सपने दिखाता है और उन सपनों के पीछे भागते हुए वो भारत आते हैं, बम धमाका करते हैं। कई लोगों की उस धमाके में मृत्यु होती है, वो दोनों आतंकी भी मर जाते हैं। और उसके बाद में वे अभी उनकी आत्मा भटक रही है, वे वेट कर रहे हैं कि कब उन्हें 72 हूरें मिलेंगी, कब उन्हें जन्नत में बुलावा आएगा। अब ये धमाका होने के बाद में फिल्म में ये दिखाया है कि जितने भी भारतीय मुस्लिम्स हैं वे इस आतंकी हमले का विरोध करने के लिए सड़कों पर उतर आते हैं। एक सीन में हम एक पोस्टर देखते हैं, सामने कई सारी मोमबत्तियां जली हुई है जहां पर बम धमाका हुआ था। पीछे जो पोस्टर है उसमें लिख, उस पर लिखा हुआ है कि हम हमारी भारत की मिट्टी को आतंकियों की आरामगाह कब्रगाह नहीं बनने देंगे, और नीचे इंडियन मुस्लिम्स लिखा हुआ है। और दूसरी तरफ हज़ारों हज़ारों मुस्लिम महिला है जिन्होंने सब ने बुर्का पहना हुआ है, वे भी आतंकवाद के विरोध में वे सड़कों पर उतर आती है। उनके हाथ में बैनर्स, पोस्टर है आतंकवाद की आलोचना करते हुए कि पाकिस्तान आतंकवाद अब बंद कर दो, जिहाद के नाम पर लोगों की हत्या करना बंद कर दो। इस प्रकार के बैनर्स, पोस्टर्स उनके हाथ में हम देखते हैं। तो इस प्रकार से एक तरफ तो जितने भी भारतीय मुस्लिम्स हैं वे इस आतंकी हमले की निंदा करते हुए सड़कों पर उतर आए हैं।
डायरेक्टर की भावना काफ़ी अच्छी है ये दिखाने के पीछे, और हम आशा करते हैं कि हम रियलिटी में भी ऐसा चित्र हमें देश में देखने को मिले। और जो हम देखते हैं कि कश्मीर में आतंकियों के जनाजे में जो हज़ारों हज़ारों की भीड़ आती है, या फिर याकूब मेमन के जनाजे जनाजे में जो हज़ारों हज़ारों की भीड़ आई थी, ऐसे दृश्य हमें ना देखने को मिले और जो डायरेक्टर ने दिखाया है वैसे दृश्य हमें देखने को मिले। अब ये तो एक तरफ फिल्म में डायरेक्टर ने दिखाया है। अब दूसरी तरफ आ, ये जो दो आतंकी है उनके शवों को एक जगह पर दफनाया जाता है। कुछ समय के बाद में, कुछ दिनों के बाद में, मतलब लगभग कुछ डेढ़ सौ दिन उन्होंने दिखाए हैं, उसके बाद में जो कुछ हिंदू संगठन है, हाथों में उन्होंने झंडे वगैरह लिए हुए हैं और गाड़ियों में भरकर जहाँ पर उन आतंकियों को दफनाया था वहाँ पर आते हैं और सबको बहुत ही ऐसा एग्रेसिव और बहुत ही मतलब देखकर लगता है कि जैसे नकारात्मक रूप से उनको दिखाने का प्रयास किया, वो जो चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बहुत एग्रेसिव है, मूर्खों की तरह चीख रहे हैं, इस प्रकार से उन सभी हिंदुओं को दिखाया है। वे वहाँ पर आते हैं और जहाँ पर आतंकियों को दफनाया है वहाँ पर खोदना वे शुरू करते हैं, पर वहाँ पर नीचे शव होते ही नहीं है। बाद में फिल्म में आगे हमें दिखाया कि वो जो आतंकियों के शव है वो दो हिंदुओं ने अपने पास में रख लिए थे। हालांकि क्यों रख लिए थे, क्या रीज़न था, और डेढ़ सौ दिन हो जाने के बाद भी वो दो शव बदबू क्यों नहीं छोड़ रहे थे, ये कुछ भी उन्होंने फिल्म में एक्सप्लेन नहीं किया है। बस दो हिंदुओं ने उन शवों को अपने पास में रख लिया था और उन दोनों को बिहारी दिखाया है और जिस प्रकार से उनको लहजे में जो बोलते हुए दिखाया है, ऐसे लग रहा था उस लहजे का मजाक उड़ाया जा रहा हो। बड़ा ही विचित्र तरीके से उन दोनों को बात करते हुए फिल्म में दिखाया है। अब उन दो हिंदुओं में से एक को पता चल जाता है कि भाई ये जो शव है उनके पास में वो आतंकियों के हैं, तो वो जल्दी जल्दी अपने साथी को बताने के लिए आता है अपने रूम, उनके रूम पर। रूम में हम देखते हैं कि एक हनुमान जी का मुखौटा भी लटका हुआ है रूम में, और वो अपने साथी को बताता है कि ये विनोद, ये जो शव है हमारे पास, मैं वो मिमिक नहीं कर पा रहा हूँ, क्षमा चाहता हूँ, पर बड़ा ही विचित्र सा बोलते हुए दिखाया है और कहता है कि ये जो शव है हमारे पास में वो आतंकियों के हैं। तो वो दोनों फिर उससे फ़ायदा उठाने का सोचते हैं। अब फ़ायदा उठाने के लिए वो क्या करते हैं, वो जाते हैं एक मदरसे में। मदरसे के बाहर कुछ मुस्लिम बच्चे पढ़ रहे होते हैं। दो शायद मदरसे के टीचर होंगे, वे पूछते हैं कि भाई क्या काम है, तो वो कहते हैं कि भाई हमें मौलवी जी से ही मिलना है, बहुत महत्वपूर्ण बात है, फ़ायदे की बात। तो वो मौलवी जी के पास अंदर लेकर के जाते हैं इन दो हिंदुओं को, जिन्हें तुच्छ मानसिकता का फिल्म में दिखाया है और बड़ा ही विचित्र मजाकिया तरीके से। तो मौलवी जी से वो कहते हैं कि देखो हमारे पास में एक बहुत ख़ास बात है आपके लिए, वो जो आतंकियों के शव है ना वो हमारे पास में है, उसके बदले आप कितना पैसा दोगे, इस प्रकार की बात वहाँ पर वो करते हैं। इसके बाद में वो जो मौलवी जी है वो दो हिंदू, उन दोनों हिंदुओं को धक्का मारकर मदरसे से वहाँ से बाहर निकाल देते हैं। और इसके बाद में वो जो राष्ट्रभक्त मौलवी जी है वे एक सरकारी मंत्री को फ़ोन करते हैं और इस सब के बारे में बताते हैं। फिर पुलिस वो जो शव है वो अपने पास में ले लेती है और उसके बाद में उन्हें दफनाया जाता है, जो भी प्रॉपर जो रिवाज के अनुसार उन्हें दफनाया जाता है। कुल मिलाकर दो तुच्छ मानसिकता के हिंदू जो आतंकियों के शवों से तक पैसा कमाने के बारे में, फायदा उठाने के बारे में सोच रहे थे, उन्हें राष्ट्रभक्त मौलवी जी सबक सिखाते हैं। तो ये वो सीन था जिसके बारे में कल मैं Review में बात करना, चर्चा करना भूल गया था। तो दोस्तों, आपने अगर 72 Hoorain Film को देखा है तो आपका अनुभव कैसा रहा? आपको क्या लगता है कि ये फिल्म क्या कहने का प्रयास करती है, इसका मैसेज क्या है? मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।